Hello friends, welcome to my YouTube channel. Meghalaya police में आप लोग के लिए Sub Inspector, Driver, Constable और Fireman की न्यू भर्ती का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। इसके लिए योग्यता
इसका सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, इन सभी के बारे में आप लोग को आज के इस वीडियो में बताने वाले हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट बात जो कि आप लोग के दिमाग में चल रहा होगा कि अदर स्टेट वाले मेघालय पुलिस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं या फिर नहीं कर सकते हैं, यही आप लोग का सबसे बड़ा सवाल है। तो इन सभी सवालों का जवाब आप लोग को इस वीडियो में मिलने वाला है। पूरी डिटेल से आप लोग को इस भर्ती के बारे में बताने वाले हैं। बस आप लोग से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और चैनल पर हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन ना होना ना भूलिएगा, क्योंकि इस भर्ती का पीडीएफ आप लोग को हम अपने Telegram Group में ही प्रोवाइड कराने वाले हैं, इसलिए आप लोग जाकर ज्वाइन हो सकते हैं, जिसका लिंक आपको ज्वाइन होने का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा टेलीग्राम का, वहां से आप लोग आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन हो जाएगा। तो चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप लोग को हम बता दें कि मेघालय पुलिस भर्ती के लिए जो फॉर्म अप्लाई शुरू हो रहा है वो आप लोग का एक अप्रैल से फॉर्म अप्लाई शुरू हो चुका है। इसके लिए आप लोग को ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई करना है। क्या ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई करना है इसके भर्ती के लिए, जो कि एक अप्रैल से शुरू हो चुका है। लास्ट डेट की बात करें तो लास्ट डेट फॉर्म अप्लाई करने का है तीस अप्रैल। तीस अप्रैल तक आप लोग जो है इस भर्ती के लिए फॉर्म अप्लाई ऑनलाइन कर सकते हैं। ऑनलाइन आपको फॉर्म अप्लाई करना है, जिसमें आप लोग का फी जो लगने वाला है वो डेढ़ सौ फी लगने वाला है। इसमें जो है अदर अदर जो ट्राइब्स होते हैं उनको छूट भी मिलने वाला है। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कौन से ट्राइब्स को कितना परसेंट का छूट मिलने वाला है। आगे हम लोग बात करते हैं यहाँ पर नंबर, नेम ऑफ पोस्ट और नंबर ऑफ वैकेंसीज के बारे में। तो सबसे पहले आप लोग देख सकते हैं कि Sub Inspector की पोस्ट है, जिसमें टोटल जो नंबर ऑफ वैकेंसी है वो सेवेंटी सिक्स है। इसको जो है ग्रुप वाइज बांटा गया है, अलग अलग पोस्ट को ग्रुप वाइज बांटा गया है, ठीक। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि Sub Inspector की नंबर ऑफ वैकेंसी जो है सेवेंटी सिक्स है और यहाँ पर जो पोस्ट है वो है unarmed branch, fireman male, driver fireman, fireman mechanic, M P R O operator, signal, इन सभी के लिए जो टोटल वैकेंसी है वो बारह सौ पचपन है। सभी का आप लोग का वैकेंसी यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि कितनी कितनी वैकेंसी आई है। फिर है आगे arm branch constable, arm branch constable के लिए चौदह सौ चौरानवे है और ड्राइवर कांस्टेबल मेल के लिए है आपका एक सौ तैंतालीस वैकेंसी, एक सौ तैंतालीस वैकेंसी टोटल मिलाकर इन दोनों को मिलाकर सोलह सौ सैंतीस वैकेंसी हो गई है। आगे हम लोग देखते हैं कैटेगरी वाइज। ये आप लोग देख सकते हैं कि जो आपको पोस्ट ऊपर हम बताएं, यहाँ पर कैटेगरी वाइज बताया गया है कि, कि कौन से कैटेगरी में कितनी वैकेंसी है, चाहे वो Sub Inspector का हो, Fireman का हो, ड्राइवर Fireman हो, Fireman मैकेनिक हो, सिग्नल हो, फिर ड्राइवर कांस्टेबल हो, फिर कांस्टेबल हैंडीमैन जिसको आर्म ब्रांच कांस्टेबल भी बोला जाता है। तो टोटल में मिलाकर वैकेंसीज की बात करें तो दो उनतीस सौ अड़सठ, two nine two nine six eight इतनी वैकेंसी आपकी मेघालय पुलिस में आ चुकी है। ठीक, ये तो हो गया नंबर ऑफ वैकेंसीज के बारे में। अब हम लोग बात करते हैं यहाँ पर आप लोग का जो दिया गया है कि सिलेक्शन प्रोसेस क्या होने वाला है। तो यहाँ पर आप, आप लोग देख सकते हैं कि candidate whose application are found correct, जो कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई करेंगे और उसका उनका एप्लीकेशन अगर सही तरीके से पाया जाता है तो उनको फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट और फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। और जो आपका सेंटर रहने वाला है वो आपको मेघालय में ही सेंटर रहने वाला है। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि आप लोग का जो सेंटर होगा फिजिकल का वो इन्हीं समय से किसी में से मिलने वाला है फिजिकल का। ठीक, फिर उसके बाद आपका रिटन टेस्ट होगा। आगे हम बताएंगे कि कौन-कौन से आपको क्या बोलते हैं सब्जेक्ट आने वाले हैं आपके रिटन एग्जामिनेशन में, कितने मार्क्स के आपके रिटन एग्जामिनेशन होंगे। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि, कि यहाँ पर आप सबसे बड़ी बात के आ, इसका एलिजिबिलिटी जो कि क्वालिफिकेशन की बात करते हैं वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि सबसे पहला आपको यहाँ लिखा गया है कि इस भर्ती के लिए वही कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं जो कि इंडियन सिटीजन हो, यानी कि भारत का नागरिक होना चाहिए। Indian citizen citizens are eligible to apply, मतलब कि भारत के आप लोग किसी भी राज्य से हो, आप लोग किसी भी स्टेट से आप लोग बिलोंग करते हो तो आप लोग इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। ऐसा इसमें कुछ लिखा नहीं गया है कि आप लोग को केवल मेघालय वाले स्टूडेंट ही यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं इस भर्ती के लिए। तो भारत के किसी भी राज्य से हो, किसी भी स्टेट से हो तो आप लोग इस, इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब हम लोग इसके एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करते हैं। तो Sub Inspector में बात करें, मेल और फीमेल दोनों भर सकते हैं Sub Inspector में। इसमें एज मांगा गया है इक्कीस से सत्ताईस और इसमें bachelor degree in any stream from a recognise university, यानी कि आपके पास जो है ग्रेजुएशन का डिग्री होना चाहिए तभी आप लोग एसआई के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसमें हाइट जो मांगा गया है एसआई के लिए वो मेल मे, मेल में S C S T S C S T के लिए S C S T including other scheduled scheduled tribes of Meghalaya S C S T, और जो मेघालय के जो क्या बोलते हैं जो ट्राइब्स होते हैं उनके लिए 157 सेंटीमीटर मेल के लिए, और जो नॉर्मल कैंडिडेट होंगे उनके लिए हाइट है 162 सेंटीमीटर फीमेल में एस सी एस टी, और जो मेघालय के ट्राइब्स होंगे उनको इंक्लूड करके 152 सेंटीमीटर और नॉर्मल फीमेल को 157 सेंटीमीटर इसमें हाइट मांगा गया है। ठीक, और जो आपका हाइट जो होना चाहिए वेट के अनुसार, हाइट हाइट तो आप तो मान वेट जो होना चाहिए वो हाइट के अनुसार होना ही चाहिए, तो आप लोग को मालूम है। फिर रैंक है आपका unarmed branch constable, fireman, driver, fireman, fireman, M P R O operator, फिर signal operator, fireman mechanic, mechanic, इन सभी के लिए एज में आ गया है 18 से 21। कितना? 18 से 21 में आ गया है। इसमें आप लोग को सिंपल ट्वेल्थ पास होना चाहिए। क्या? सिंपल ट्वेल्थ पास होना चाहिए। और इसमें आप लोग हाइट देख सकते हैं कि मेल के लिए, मेल के लिए मेल के लिए S C, S C S T और जो मेघालय के, मेघालय के जो ट्राइब्स हैं उनके लिए जो हाइट मांगा गया है 157 सेंटीमीटर और जो मेल ओपन है उनके लिए 162 सेंटीमीटर। और फीमेल, फीमेल की बात करें, फीमेल का भी आप लोग हाइट यहाँ पर देख सकते हैं कि एस सी एस टी के लिए 152 सेंटीमीटर और फीमेल ओपन के लिए आपका है 157 सेंटीमीटर। फिर है आपका आर्म ब्रांच कांस्टेबल और, और बटा, battalion constable, driver constable, handyman constable, इस, इन सभी के लिए जो एज मांगा गया है वो 18 से 21 एज मांगा गया है और क्वालिफिकेशन जो है वो सिंपल नाइन्थ पास होना चाहिए, सिंपल आपका नाइन्थ पास क्वालिफिकेशन होना चाहिए। बाकी सभी के लिए हाइट वगैरह जो है इन दोनों के लिए सेम ही है। ठीक, आगे हम लोग बात करते हैं, ये है आपका डॉक्यूमेंट। डॉक्यूमेंट आपको जो है क्या क्या आपके पास होना चाहिए वो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, सारा डॉक्यूमेंट्स का यहाँ पर लिस्ट दिया गया है। तो सबसे पहले जो है आपको एसआई के लिए फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट होने वाला है जो कि 100 मार्क्स का होगा, रिटन एग्जामिनेशन 300 मार्क्स का होगा और इंटरव्यू आपका 50 मार्क्स का होगा, यानी कि टोटल आपके 450 मार्क्स के एसआई के लिए एग्जाम होने वाले हैं। फिर उसके बाद जो constable, fireman, driver, M P R O operator, B N operator, fireman mechanic या मैकेनिक, इन सभी के लिए जो आपका रिट यहाँ पर दिया गया है फिजिकल टेस्ट आपका 100 मार्क्स का होगा और रिटन एग्जामिनेशन 300 का और इंटरव्यू आपका 50 मार्क्स का होगा। टोटल साढ़े चार सौ मार्क्स का यहाँ पर होने वाला है constable, fireman, driver, driver fireman इन सभी के लिए। आगे है, आगे हैं आपके constable, B N constable, M P R O, G D constable, driver constable और हैंडीमैन कांस्टेबल, इन सभी, इन सभी का आपका क्या होने वाला है, जो फिजिकल होगा वो अढ़ाई सौ मार्क्स का होगा, रिटन एग्जामिनेशन डेढ़ सौ मार्क्स का होगा और इंटरव्यू आपका फिफ्टी मार्क्स का होने वाला है, जो कि टोटल मिलाकर साढ़े चार सौ मार्क्स के आपके फिजिकल टोटल आपके इसमें होंगे, फिजिकल और रिटन एग्जामिनेशन मिलाकर। सबसे पहले आपका फिजिकल ही होने वाला है। फिजिकल में आपका क्या क्या होगा आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। एसआई के लिए जो है 5 किलोमीटर का रनिंग होने वाला है मेल के लिए और थ्री, थ्री किलोमीटर का रेस होगा आपका फीमेल के लिए। टाइम आपका जो रनिंग होने वाला है उसमें आपका चीप वाला रनिंग होने वाला है, क्योंकि आपको रनिंग में भी मार्क्स मिलने वाला है। रनिंग में आप लोग देख सकते हैं कि कितना मिनट में आप लोग रनिंग कीजिएगा मेल के लिए और कितना मिनट में फीमेल रनिंग करेगी, तो उनको कितना यहाँ पर नंबर मिलने वाला है, यहाँ पर आप लोग देख लीजिएगा। बाकी यहाँ पर आप लोग 5 किलोमीटर जो, जो यूबी कैटेगरी जो भी आते हैं ऊपर उन सभी के लिए। अब यहाँ पर जो है कांस्टेबल के लिए यहाँ पर आप लोग रनिंग देख सकते हैं, सभी के लिए 5 किलोमीटर का ये रनिंग होने वाला है चौबीस मेल के लिए, और फीमेल के लिए जो है 3 किलोमीटर का रनिंग जो है वो 19 मिनट का होने वाला है। बाकी सभी में आप लोग देख सकते हैं कि कितना आपको रनिंग करना है, कितना आपको मार्क्स मिलने वाला है। ठीक, खाली केवल आपका रनिंग होने वाला है। अब जो रनिंग के लिए क्वालिफाई करेंगे उनको जो है रिटन टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। रिटन टेस्ट आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि एसआई के लिए जो है वो तीन, तीन आपके पेपर होंगे। सबसे पहला है जनरल इंग्लिश होगा, फिर जनरल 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 इंग्लिश जिसमें एसे राइटिंग, ड्राफ्टिंग और फिर इंग्लिश ग्रामर, इंग्लिश ग्रामर ये सब आपके जो है डेढ़ सौ मार्क्स के होंगे। फिर जो है आपके जो सेकंड होगा, सेकंड वो है आपके मैथ, रीजनिंग और बेसिक साइंस, पचास मार्क्स के ये हो गए, डेढ़ सौ मार्क्स और पचास आपके डेढ़ सौ मार्क्स और पचास आपके कितने हो गए, दो सौ मार्क्स हो गए। और जनरल नॉलेज नॉलेज जो है आपके हंड्रेड मार्क्स के पूछे जाएंगे, जो कि टोटल जो है थ्री हंड्रेड मार्क्स का है। ठीक, यहाँ पर भी आप लोग देख सकते हैं जो आपका यूबी ग्रुप में आता है, यू कौन सा ग्रुप आप लोग ऊपर देख सकते हैं कि ग्रुप के बारे में वहाँ पर ऊपर में ही दिया गया है। तो written examination for UB group, यहाँ पर भी आपके तीन पेपर होंगे, इंग्लिश ग्रामर, इंग्लिश ग्रामर के, और फिर और फिर आपका मैथ, एलिमेंट्री साइंस, ये आपका फर्स्ट पेपर हुआ। सेकंड हुआ सा आपको यहाँ पर जनरल नॉलेज, फिर जनरल नॉलेज यहाँ पर आपके हंड्रेड मार्क्स के होंगे। टोटल जो है आपके तीन सौ मार्क्स के होने वाले हैं, नब्बे मिनट को आपको टाइम मिलने वाला है। ए बी ग्रुप के लिए, ए बी ग्रुप के लिए यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर जो है आपका केवल वन पेपर होने वाला है, elementary and basic knowledge of English, basic arithmetic and basic general awareness. और ये ये जो पेपर होगा वो आपका मल्टीपल चॉइस होगा, ओ एम आर पर होगा। जो ए बी ग्रुप के लिए हंड्रेड मार्क्स का आपका रिटन एग्जामिनेशन होने वाला है, जिसमें आपको साठ मिनट टाइम मिलने वाला है। फिर जो भी रिटन एग्जामिनेशन क्वालिफाई करेंगे उनका मेडिकल होगा, और उसके बाद आपका जो भी आपके पोस्ट है उसके अकॉर्डिंग आपका ट्रेड टेस्ट होगा। जैसे कि Fireman है, ड्राइवर है, ड्राइवर का ड्राइविंग टेस्ट होगा, उसी के आधार पर जो है आपको वहाँ पर सिलेक्शन लिया जाएगा। सभी का आपका ट्रेड टेस्ट भी होने वाला है, मतलब पर ट्रेड टेस्ट होगा। देखिए अब यहाँ पर जो है बोनस मार्क्स भी मिलने वाला है, जैसे कि जो होम गार्ड वॉलेंटियर होंगे और बी और सी सर्टिफिकेट एनसीसी के होंगे, स्पोर्ट्समैन हो गए स्टेट और नेशनल के, उनको जो है बोनस मार्क्स भी मिलने वाला है। ठीक, तो यही था आप लोग का इस भर्ती के बारे में। तो इस भर्ती के बारे में पूरे आपको बता दिए, कोई भी जो है फेक डॉक्यूमेंट्स जो है लेकर नहीं जाएंगे। और अगर आपको किसी भी तरह की जानकारी चाहिए तो आप लोग इस नंबर पर आप लोग कॉल करके जो है इस भर्ती के बारे में कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप लोग पूछ सकते हैं। बाकी इस भर्ती के बारे में पूरे आप लोग को जानकारी दे दिए, कोई डाउट हो तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर टेलीग्राम में आप लोग ज्वाइन हो जाएगा, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो सारा चीज़ आपको बता दिए कि इसका सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, रिटन एग्जामिनेशन में क्या पूछा जाएगा, रनिंग रनिंग में आपके मतलब फिजिकल में आपके क्या क्या होने वाला है, केवल आपका रनिंग होने वाला है। ठीक, तो सभी स्टेट वाले इसके लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो जो भी लोग इस भर्ती के लिए एलिजिबल होंगे फॉर्म अप्लाई जरूर कीजिएगा। चलिए आप लोग से मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।